मैं इस समय एतिहासिक जहासी की रानी लक्ष्मिबाई के किले पर हूँ जहासी शहर के बीचों बीच बना ये किला गवाह रहा है पुरे बुंदेलखंट छेटर में जो राजनितिक और सामाजिक बदला हुआ है पिछले कई सदियों में और इस बार यहां चुनाव होने वाल का उमीदें यहां पर आगा इस चुनाव से मुझे तो यह की उमीद लगती है कि सबसे पहले यहां पर सबसे जान्दा युवा वर्क बहुत अच्छा है मतलब भी रोजगार है और ना उनको कोई रोजगार है और सबसे बड़ी समस्या है जहासी के सहरी छित्र में पेजल क पेजल को लेकर हर जगे टंकी बन गई हैं नल लग गए हैं कहीं नलो में पानी नहीं आ रहा है लेकिन नलो में पानी तो नहीं बिल जरूर घर आ रहा है बिल आ रहा है लेकिन नलो में पानी नहीं आ रहा है लेकिन नलो में पानी नहीं आ रहा है लेकिन नलो में पानी नही उसकी सुनवाई पूरी तरीके से होनी चाहिए व्यापारी वर्ग के बद्रिदी हैं व्यापारी की क्या उमीदे हैं क्या मुद्दे हैं व्यापारी के मुद्दे तो यह हैं कि आज व्यापार जो है वह बिल्कुल धरातल पे आ चुका है वह ब्यापारी मद्यम वर्गी वह अपने आप में कि वह यह चाहरा है कि कुछ ऐसा हो जाए कि हमारा जो आनलाइन एक बन्दूनाच है वह बंदूना चाहिए दूसा उसको ऐसी सुपदा मिले कि उसको वियापार करने में आसानी आफ्याई जो पेसे है उनका निदान जरूरी है क्या समस्यां तो बहुत सारी है व्यापारी बर्की समस्या है टैक्स्या हैं टैक्सेशन сबस्या प्रोफिट घटती चली जाल Requध बढ़ता जाल रहा है व्यापारी कीपंड वाध कमघे है किसानों ने बहुत अंदोलन किया है दिल्ली में धूसरे राजयों में यहां पर बंदेलखंड की किसान है उनցकी क्या उमीदे हैं उनके क्या pathway की जो किसानों की सबसे गंभीड समस्च्य है वो मदलों पानी की है बादी की बहुत जानदा ब्यापारी मालों उसका मुल्त करता है तो MSP पर हमारे इसलिए मांग है जैसे आज मालों कांटे चल रहे हैं तो हमारा गया हूँ 25 जा रहा है चलो ठीक है कल के दिन जब कांटे खतम हो जाएंगे तो हमारा बोई गयहू 18-19 समय लिया जाएगा इसी इसलिए हम लोग MSP पर जाएगे जिस पर 2024 में क्या नया दिखता है चुनाओं में 2019 के मुकाबले जब हम 2019 की बात करें तो बड़ा बिकास का बदलाओं हमें नजर आता है इसके साथ-साथ उद्धोग और ब्यापार में चुकि मैं ब्यापार मंदल से चुड़ा हूँ प्रदिस अद्यक्षू लग लग बंद खन्राजे हर चुनाओं में हमारे प्रभू राम के कुटम की नेत है लेकिन आज की हिशा मैं यह निवरतित हो गई अब जूट, जुमला, फरेब, बर्गला के वोट ले जाना, तीन साल के भीतर भगवान राम को साक्षी मान के हमलों से वादा किया गया था कि बुंदेलखन बनवा देंगे, 2014 में, यही राजना सिंग्जी बोल गए थे, यही हमाई प्रधानमंत्री उनको बैक कर गए थे, कि कहावे को, इनके वादों को हम पूरा करेंगी, 10 साल पूरे हो गए, किसी के भी कान पे जून ही रहेगा, लगातार हम लोग पुतले देहन करते रहे, रोग जाम करते रहे, ग्यापन देते रहे, लेकिन कुछ सुनवाई जब नहीं हुई, तो हम लोगों ने एक निया कार प लोग सभा में नहीं किये, एक पुश्पेन सिंह चंदेल हैं जन्होंने आठ बार बात की, लेकिन दुर्भाग देखी हमारे जो छेतरी सांसद है जाहसी के जो सांसद है, वो उनके पीछे बैठे रहे से पुश्पेन सिंह चंदेल जी को नहारते रहे, उननों ने टेबिल तक नहीं थपता पाई तो ऐसा सांसद हमारे किसी काम का नहीं हो साथ ही जो अन्य सांसद जिन्होंने बात नहीं उठाई हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि इस बार वो लोग सभा में ना जा पाएं क्योंकि जो बुंदेल खनका नहीं वो हमारे किसी काम करी आपके लिए क्या नय है वहाँ से चाइना का वह हो फो पाकिस्तान का वे कहीं से भी हमारे उपर प्रहले हमले हो उन्ह पर अंकुष लगा जिस तरीके से यह गलेंट रही है और कुस्त लगा को मैं काफी मानता हूं जो भी गलमेंट बनती है इसको देश की सुरक्षा पर वह से द्यान देना चाहिए साथ ही जो सेटीजन ओप इंडिया आम जंता है उसकी जो समस्या है बुनियादी जो समस्या है सिख्षा है स्वास्ते इन सब चीओं पर भी फोकस करना चाहिए आपके जिसे जो युवा महिला है जो जासी में रहती उनकी क्या नहां का जो मुद्दा है वो यह है कि अगर आपको यहां कोई नाई को भी खड़े कर देंगे लल्लू नाई एक दम से उसको कुछ नहीं आता है तो उसको भी जनता जिता देती है ऐसा क्यों मैं अपील करना चाहूंगी युवाओं से कि वह सही फैसला लें क्योंकि जनता यह नहीं देखती है कि वह लाई है या एक दम कुछ नहीं जानता है ठफ है वो सिर्फ यह देखते ही कि मोदी कुछ नहीं बौड जा रहा है यह मोदी के लिए बोकर सबसे पहला तो यह हमारा बेरोजगारी के होते हुए लड़कियां फांसी लगा रहे हैं लड़के क्योंकि उनकी पढ़ाई वड़ाई सब ध्वस्त है किसी काम की नहीं है वो तो मेरा सबसे जो बढ़ा मुद्दा है वो बेरोजगारी है अप लगता है कि इलाके का विकास प पवन के साथ हिमाज शुशेकर एंडी टीवी इंडिया